उसके बाद है law of associative shifting, law of associative shifting. तो अगर देखो इसमें ना लॉ ऑफ असिमिलेशन जो है, लॉ ऑफ असिमिलेशन जो है उसमें थोड़ा सा और इसमें थोड़ा सा फर्क है। Repeat the same behaviour in similar situation, यानी कि किसी एक परिस्थिति में किए गए व्यवहार को उसी के समान दूसरी परिस्थिति में दोहराना। और यहाँ पे और इसमें बहुत कम फर्क है। यहाँ पे भी आप प्रायर नॉलेज को रिलेट करते हैं, यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, प्रायर नॉलेज को रिलेट कर रहे हैं। मतलब आप, अगर मैं एग्जैक्ट वर्ड में बोलूं, यहाँ पे जो आपका ज्ञान था, जो आपका ज्ञान था या नॉलेज थी, उसको आपने नई सिचुएशन में फिट कर दिया, जोड़ दिया। और यहाँ पे क्या है, उसको रिपीट किया, उसको रिपीट किया, मतलब सेम किया। वहां पे वो जो दूसरे के साथ कर रहा था, वहां पे सिर्फ वो अपना ज्ञान जोड़ रहा था, बाकी वो रुकी कि नहीं रुकी हमें नहीं पता है, वो दूसरे वाली भी बेवकूफ बनी कि नहीं बनी हमें नहीं पता है। पर हमें यहाँ पे जो Associative Shifting है, सहचर्य का नियम कहते हैं, इसमें हमें ये पता है कि सेम बिहेवियर फ्यूचर में आप करेंगे, सेम टू सेम, आप बिल्कुल सिमिलर कर देंगे। समझ आ गई।